नमस्कार दोस्तों, मौसम ताज़ा समाचार में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। और मौसम विभाग को लेकर अभी अभी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, मौसम में अचानक से बदलाव देखने को मिला है, जिसके कारण दोस्तों बता दें कि उत्तर भारत और उत्तर मध्य भारत में भयंकर कोहरा धुंध पड़ रहा है। दोस्तों अंधकार सा छा गया है, शीतलहर इतनी विशेष चल रही है दोस्तों, जिसके कारण लगातार एक्सीडेंट के जो मामले हैं वो भी लगातार बढ़ते ही आ रहे हैं। वहीं किसान भाइयों के लिए बड़ी खुशखबरी है, अगर धुंध और कोहरा पड़ेगा, शीतलहर पड़ेगी तो रबी की फसल यानी कि गेहूँ और सरसों की फसल के लिए बहुत ही लाभदायक रहने वाली है। वहीं साथियों बता दें कि अब आप भी बचकर आपको रहना है, क्योंकि चिकित्सकों के द्वारा भी एडवाइजरी जारी कर दी है। अपने बच्चों को और बुजुर्गों को दोस्तों संभल कर रखें, सुरक्षित रहें। वहीं दोस्तों आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में इतनी कड़ाके की ठंड पड़ रही है कि एक व्यक्ति की दोस्तों पचास साल का था और शीतलहर के प्रकोप के कारण दोस्तों यहाँ पर उसकी मौत हो गई है। वहीं पंजाब और हरियाणा में भी दोस्तों बीते चौबीस घंटों में सुबह ही कड़ाके की ठंड रही और कई स्थानों पर यहाँ पर न्यूनतम तापमान दोस्तों सामान्य से भी बहुत नीचे रहा। वहीं कई जगहों पर कोहरे की जो घनी परत है वो छाई रही। साथ ही बता दें कि दिल्ली में भी रिकॉर्ड टूट रहा है और दिल्ली में दोस्तों मात्र तीन डिग्री सेल्सियस, आप समझ सकते हैं दोस्तों तीन डिग्री सेल्सियस कितना होता है। वहीं राजस्थान की अगर हम बात करें तो राजस्थान के अधिकांश जिले शीतलहर की चपेट में हैं इस वक्त और पिछले चौबीस घंटों में हनुमानगढ़, सीकर, चूरू, माउंट आबू के साथ साथ जयपुर व अन्य जिलों में भी दोस्तों भयंकर शीतलहर चली है। साथ ही बता दें कि राजस्थान के पाली में भयंकर कोहरे और धुंध के कारण इतना जबरदस्त दोस्तों एक्सीडेंट हुआ, एक घर से ही दोस्तों आठ अर्थियां उठी हैं। इस कारण आपसे भी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जब भी आप गाड़ी ड्राइव करो तो दोस्तों शीतलहर है, घना कोहरा पड़ रहा है, धुंध पड़ रही है, अंधकार सा छा रहा है, आप जब भी गाड़ी चलाओ सेफ्टी से चलाओ, क्योंकि आपके घर वाले भी आपकी राह देख रहे हैं, आपकी बाट देख रहे हैं कि हमारा भी ये लौट कर आएगा। दोस्तों आपको बता दें कि हरियाणा में लगातार तापमान गिर रहा है और हिसार प्रदेश में सबसे ज़्यादा और ठंडा दिन रहा। दोस्तों मौसम विभाग के अनुसार एक पश्चिमी विक्षोभ जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश की ओर बढ़ रहा है। इसके असर से पहाड़ी क्षेत्रों में दोस्तों फिर से बर्फबारी होगी और अभी तो दोस्तों कम ठंड है, इससे भी ज़्यादा अब की बार ठंड पड़ने वाली है, रिकॉर्ड टूटने वाले हैं। मैदानी इलाकों में भी मौसम बदलेगा और ठंडी हवाओं के कारण दोस्तों जो शीतलहर है वो दोस्तों अब बढ़ने वाली है। दोस्तों सबसे अत्यधिक जो कोहरा और धुंध पड़ रहा है वो है दोस्तों उत्तर प्रदेश में। नए साल के बाद से पूरा उत्तर भारत ठंड की गिरफ्त में है। उत्तर भारत के मैदानी इलाकों में कोहरे का सितम जारी है। वहीं दोस्तों दिल्ली का तापमान तो मात्र तीन डिग्री सेल्सियस पर जा पहुंचा है। अब दोस्तों हम बात करें उत्तर प्रदेश की तो नए साल के पहले दिन से ही उत्तर प्रदेश में ठंड और शीतलहर ने कोहराम मचा रखा है। ठंड और शीतलहर की वजह से एक तरफ जहां लोग बाग घरों से निकलने से कतरा रहे हैं और दोस्तों बहुत मजबूरी होने पर ही घरों से निकल रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ घने कोहरे की वजह से सड़क और रेल यातायात भी प्रभावित है। दोस्तों आपको बता दें कि इतना भयंकर कोहरा पड़ रहा है कि कुछ दिख भी नहीं, नहीं रहा है और मौसम का ये हाल अगले पाँच छः दिनों तक दोस्तों रहने वाला है। इन राज्यों में मुख्य रूप से दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड, राजस्थान, उत्तर प्रदेश दोस्तों ये हाई अलर्ट पर राज्य हैं। यहाँ पर अगले पाँच छः दिनों तक इसी प्रकार की सर्दी पड़ने वाली है। और जो पूर्वोत्तर राज्य हैं दोस्तों, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, दोस्तों यहाँ पर हल्की फुल्की बरसात की भी संभावना बताई गई है। अगले 24 घंटों में दोस्तों 24 से 48 घंटों में छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ में दोस्तों हल्की फुल्की बरसात देखने को मिल सकती है। मौसम से जुड़ी सभी राज्यों की बिल्कुल लेटेस्ट और सटीक जानकारी पाने के लिए चैनल अभी ही सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोगों तक अपडेट पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद। तथा आप हमारी वीडियो किस राज्य से देख रहे हैं कॉमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बता कर जाएँ।